और चुलिए अब खबरे देखेंगे विस्तार से लगव के अकबर नगर में जिस समीन पर कभी भू माफ्याओं का कबजा हुआ करता था उसे कबजा मुक्त कराकर सीम योगी आदितिनाथ ने वहाँ पर व्रक्षर रूपन किया मुक्त बंतर योगी आदितिनाथ ने कहा कि अकबर नगर अब सौमित्र वन के नाम से जाना जाएगा सौमित्र वन के साथ ही शक्ति वन भी भीड़ेगा कभी जहाँ था अवैद कबजा जहाँ चलती थी भूब आफियाओं की मर्जी पहले उसमें आया कबजा मुक्त बुल्डोजर एक्शन के बाद अब सियम योगी ने किया प्रक्षर रूपन ये लखनव का अकबर नगर इलाका है जहाँ भू माफिया ने अवैद कबजा कर कॉलोनिया बसा रखी थी यहाँ बहने वाली नदी नाले में तबदील हो गई थी अब उसी अकबर नगर को सीम योगी ने कबजा मुक्त करा कर वहाँ व्रक्षर उपन किया है यानि की पहले बुल्डोजर चला कर अतिक्रमन हटाया गया और अब उसी जगहा पर पौधे लगाये गए इस मौके पर सीम योगी ने अकबर नगर को सौमित्रवन का नाम दिया सौमित्रवन के साथ ही शक्तीवन की घोशना की इसे फूमाभियाओं के खिलाब भी कारवाई करते फया लोच कराते उनके खिलाब कारवाई की गे और सुप्रीम कोड तक लड़कर गे लखनो विकास प्राधी करणे आज इसे खाली करवाया है और खाली करवाने के बाद जहां पहले अगवर नगर के नाम पर यहां पर पॉल्यूशन का एक माध्यम बनावा था आज वहां पर भगवान स्री राम के छोटे भाई लक्षिवन जी के नाम पर सोमित्र बनका आज यहां पर गठन हुआ है यह जो जितने भी बेड लगाए जा रहे हैं यह सोमित्र बन ही हैं यह सोमित्र बनके ही हो रहे हर संकरी के एक वाठिका मुझे भी यहां पर लगाने का उसर प्राप्त हुआ है ब्रक्षर ओपन के दुरान सीयम योगी ने एक बड़ा एलान भी किया और साफ कर दिया कि जिस नदी पर भूल जाने कबज़ा कर लिया था वहां आप नाइट सफारी बनाएंगे सरकार पे तै किया कि लखनों में आने वाले कोई भी अतितियों कोई भी प्रेटकों लखनों वासियों के लिए भी प्रदेश वासियों के लिए भी हम को क्रेल में एक नाइट सफारी के स्थापना करेंगे सिर्फ लखनव की बात नहीं है सियम योगी ने प्रयागराज में भी अवैद कबजे वाली जमीनों को कबजा मुक्त करा कर बहां गरीबों को आवास देने का काम किया है प्रयागराज विकास फ्राधिकरन अवैद कबजों पर लगतार बुल्डोजर एक्शन की कारवाई कर रहा है अभी हाल ही में प्रशासन ने अतीक एहमत की रिष्टतार इमरान के अवैद फ्लोंटिंग पर बुल्डोजर कारवाई कर कर करेब 20 वीगाद जमीन को कबजा मुक्त कराया था अलीना सिटी के नाम से मशूर अवैद कबजे वाली ये जमीन माफिया अतीक एहमत की ड्रीम प्रोजेक्ट पर लियाग राज में ही प्राधिकरन ने एक और 28 वीगा जमीन पर बुल्डोजर एक्शन की कारवाई कर ते हुए कबजा मुक्त कराया था इन जमीनों पर बिना किसी आदेश के ही अवैद प्लोटिंग की गई थी व्यूर रिपोर्ट न्यूज एटीन बीजेपी प्रवक्ता गौरब भाटिया ने प्रियंका गांधी पर पलटवार किया मुस्लिम महिलाओं के गुजारा भथ्ता मामले में प्रियंका गांधी खामोश क्यों है असम में चोटी चोटी बच्ची के निकाह के मुद्दे पर प्रियंका गांधी खामोश क्यों रहती है तो अपने ट्वीट में गौरब भातिया ने लिखा है कि सम्विधान पढ़ो सिर्फ लेकर घूमो नहीं अनुछे 14, 15, 16 और 21 सर्वोच न्यायाले का फैसला आया है कि मुस्लिम महिलाओं को गुजारा भत्ता मिलना चाहिए उस वक्त कहां थी लड़की हूँ लड़ सकती उस पर सम्विधान और पॉस को कानून क्या कहता है चुनौती है अगर एक शब्द बोल दो और खबर लखनौ से है जहां पर टीचर ने बच्चे पर थपड बरसा दिये अंग्रेजी में वाटर नहीं लेकने पर थपड मारे हैं और टीचर की पिटाई से बच्चे की कान से खूर निकल लेगा परिशनों ने ठाकुर गंज थाने में तहरीर दी है आरोपी टीचर को प्रिशासन ने हटाया और ठाकुर गंज की टाउन हॉल पब्लिक स्कूल का ये मामला है और साथी क्लास्रूम में लगा सेसी टीवी कैमरे से ये वीडियो भी सामने आया है जिसमें आप देख सकते हैं कि एक कई थपड उस स्टूडेंट पर टीचर आ दिया किया है ग्रेट अनॉइडर से जुड़ी बड़ी खबर है जहां पर किट्नी ट्रांस्प्लांट ट्रैकेट की जाच जारी है जाच टीम ने यथार्त हस्पताल से पूस्टाश भी की है मैनेश्मेंट से दो घंटे से जादा पूस्टाश हुई है मामले में अस्पत की जाच जिले में करीब 100 किट्नी ट्रांस्प्लांट हुए है तो पूरे मामले को लेकर जाच जारी है साथ ये अस्पताल की डॉक्टर से भी पूस्टाश की जा रही है और मैनेश्मेंट से दो घंटे से जादा पूस्टाश हुई है और गोरकपुर में राश्ट्री सचेव सत्यनारा और पटेल की अगवाई कॉंग्रिस की एहम बैठक हो रही थी इस बैठक में कॉंग्रिस जलाध्यक्ष और साती महा सचेव के गुट ने जम कर हंगामा कर दिया कॉंग्रिस का एक गुट जलाध्यक्ष को हटाने की मान कर हाता हंगामा के दौरान में हाता पाई की नौबत भी आगए और दौरान का वीडियो आपको दिखा रहे हैं कबर महराजगुन से है जहां पर मूस्ट वांटेड बदमाश सुधियो पुलिस ने सुनोली बॉर्डर से गिरफतार कर लिया दिल्ले पुलिस की टीम ने गिरफतारी की है और दिल्ले पुलिस की एडबलू एस थाने में केरल के रहने वाले सुधिर के खिलाफ में धुका धरी और साथी मको का कानवा तहट में केस तर्च किया गया दो साल से सुधीर फरार था और सुधीर के खिलाफ में लुकाउट नोकिस की जारे किया गया सुधीर नेपाल भांगी की फिराक में था लेकर पोले समसे धर्द बोचा अम्रोहा में बड़ा रेल हादसा टल गया है माल गाड़ी के काई डिबे पट्री से नीचे उतर गया दिल्ली तकनों की दोनों लाइन बंद हुई घटना की वक्त में इंजन में तकनीकी खराबी दिल्ली जाने वाले सबी ट्रेन के रूट पतले गया इस रूट की सतभी ट्रेनों को रोका गया सुत्रों के हावाले से जानकारी है अम्रोहा रिल्लिस्ट्रेशन के पास में हादसा हुआ आपको जब पास हुए है निकले हैं तो आपको ट्रेक पर कोई समस्या लगी है कोई समस्या नहीं गाड़ी थूआ रही थी रखेंगे तीक साफ था कोई घटना कोई आवाद किसी तरे नहीं कोई जिंजर नहीं था ठीक यहां रोकेंगे एक छोटे सब ब्रेक के लिए आप देखते रहें न्यूसेटीन